हेलो एब्रिवान स्वागत है आप सब का उत्राखन ब्लोगर संतो सिरावत के चैनल पर तो गाइस अभी सुबह सुबह के बज रखें हैं चार और यहां पर मैं आलू कस रही हूं जैसे आप देख रहे हैं तो उबाले नहीं हैं कस के मैं जो है पराठे बना रही हूं बच्चों के लिए पराठे बना के रख के जाओंगी और मैं आज कहीं जा रही हूं बाहर तो जल्दी निकलना है हमको और देखे पिर यहां पर पराठे जो हैं मैं इस तरीके से बना रही हूं आज उबाल के नहीं बना रही हूं, और आलु जो है मैंने कस्द दिये है, नमाग, मेड, जल्दी, सब कुछ मैंने आठी में ही एड कर दिया है, और आलु भी मैं आठी में ही एड कर दूंगे, 修ह बनाऊंगी पराठे और उसी मिट्टी वाले तवे मैं ये पराठे बनाऊंगी और तो चलिए आज है काईस डेट है आज 8 जुलाई और दिन है आज बुद्धबार तो मुझे कहीं क्या मैं जा रही हूँ आज अपने बहन के वहाँ चलो आपको मैं बता ही देती हूँ सस्पेंस क्या रखना है तो जैसे की मम्मी बहुत दिनों से है मेरे बहन के घर और आज जा रही है वो उत्राखन गाओं कुछ काम है तो भाई भी जा रहे हैं और मम्मी भी जा रही है और इसलिए आज मैं वहाँ जा रही हूँ उससे मिलने के लिए और उनको जो है साथ या साड़े छे साथ बज़े वो निकल जाएंगे तो इसलिए मैं जल्दी निकल भी चार बज़े हैं तो पराठे अगर बना के आदे घंटे में हमें फटा-फट से निकलना है और आदा घंटा क्या अगर थो टाइम लग गया तो पांच बज़े से हमें पहले यहां से निकलना है क्योंकि जहां मैं रहती हूं वहां से काफी दूर रहती है मेरी बहन और दूर के अनुएड़ा रहती है और हम डैली में रहते हैं तो यहां से हमारे यहां से एक डेड़ घंटा लगता है वहाँ जाने में तो इसलिए चलिए फिर इसके बाद पराठे बना के नहाद हो के मैं और राव जी त्यार हो के सिधा निकलेंगे अपने बहन के घर और गैस वहाँ जाके देखते हूँ अगर मम्मी जाएगी उस टाइम वीडियो बना पाऊंगी कि नहीं क्योंकि मम्मी की तब्यद भी थोड़ा ठीक नहीं है और इसलिए उस टाइम थोड़ा सा उसका जाने का भी अभी मन नहीं था लेकिन जाना पड़ रहा है कुछ काम है तो इसलिए भाई जा रहे हैं और मम्मी जा रही है और एक मम्मी के साथ जो है हेलपर जा रही है और एक लेडिज को रखा है ना मम्मी के लिए सारा काम अगरा करती है मम्मी का वो तो वो जा रही है मम्मी के साथ और मैं नहीं जा पा रही हूँ ना को मेरी बेहन जा पा रही है क्योंकि अभी हमें टाइम भी नहीं है बच्चे हैं तो यहां इनके साथ रहना जो है जोड़ी है क्योंकि अजकल यह बीमारी ने बहुत परिशान कर रखा है तो बच्चों के बसका होता नहीं है यह सब काम अगर तो इसलिए ममें ने कहा कि कोई नहीं मैं चली जाओंगी भा आए थे और यह मिट्टी के तुबए में पराठो के थोड़ा स्वाद अलगी हो रहा है बहुत ही स्वाद तो चलिए फिर गाइस मिलते हूं आपको थोड़ी देर में तो गैस यहां पर पांच बज गए हैं तो लेटी हो गया था मुझे पराठे बनना है तो अभी देखे सुबह के करट पांच बजे हैं जब हम घर से निकल गए हैं नएड़ा के लिए मम्मी को मिलने और तो यहां पर एकदम रोड सुमसान है अभी ज्यादा कुछ है ने रोड में चहल पहल नहीं हो रही है आज काल वैसे भी कम है लेकिन आब हो ही गई है जारे लेकिन सुबह के टाइम देखे एक्दम सान्त सा हो रहा है और मौसम अभी सुबह के टाइम बहुत अच्छा हो रहा है दिन में तो खьर बहुत ही गर्मी हो रही है तो गैस आज मुमी गाओं जा रही है तो बेन के घर वहाँ जाओंगी और फिर मुमी जाएगी गाओं के लिए उसके बाद फिर हमने सोचा है थोड़ा बहुत स्वापिंग करने का जादा नहीं तो आप लोग जो है बने रही है और पूरा वीडियो जो है व्लोग को वाच कीजिए पूरा तो आप लोग देखना मैं क्या-क्या आज खरीदारी करके ला रहे हैं और कहां जा रहे हैं और पूरा पता है आपको आज चार महने के बाद मैं बाहर निकली हूँ पांच-छे महने में मतलब मैं अपने वहां थोड़ा सा ही जाती हूँ जैसे नीचे सबजी अगरे ले आई वहीं पे घर के पास से ही और दूद ले आई जैसे सबजी हम जाए ने जादा तो खेर राओ जी जाते हैं तो कभी कभार में लाती हूँ बच्चे भी ने जा रहे हैं तो आज पूरा बाहर मतलब घर के बाहर जो बाहर जाना होता है वो आज मैं जा रही हूँ पूरा चार महने के बाद पांच्वा महने लग गया है ये मुझे घर में ही चार महने होगे तो पांच मेहने में आज निकल लें हम बाहर तो देखे आज काफी अच्छा सा लग रहा है थोड़ा क्योंकि घर में ही चार मेहने रहना काफी होता है यार चार मेहने से एक दम घर के बाहर बिल्कुल भी निकले हैं तो रावज जी तो खेर अब डूटी जा रहे हैं तो हम नहीं जा रहे हैं तो गाइस नवड़ा हम पहुँच चुके हैं देखे और थोड़ा वुजाला भी हो चुका है और फिर अपने बेहन के घर पहुचके न देखूंगी क्योंकि आज मम्मी जा रहे है कितना अच्छा लग रहा है और इधर है भी बहुत बड़िया जगह है और बिल्डिगे है काफी बड़ी बड़ी सी और सुबह-सुबह तो इतना मज़ा रहा है सुबह के टाइम बहुत ही अच्छा लग रहा है तो चले गाइस मिलूंगी आपको क्योंकि मम्मी जब जायेगी तो शायद वीडियो नहीं बना पाऊंगी क्योंकि मुज़े भी बहुत बूरा सा लग रहा है और मम्मी तो फिर रोने लग जाती है तो उस time वीडियो नहीं बनाऊंगी और फिर उसके बाद जो है मिलूँगे आपको क्योंकि मुझे थोड़ा कहीं जाना भी है थोड़ा बहुत हमने सोचा है फिर आज क्योंकि रावज जी मम्मी जब चली जाएगी न तो ये डूटी निकल जाएगे तो फिर मैं और मेरी बेहन जाएगे थोड़ा समानगर खरीज दिने तो यहां मैं पहुँच गए हूँ देखिए यहां रहती है मेरी बेहन तो यहां पर गाड़ी पार्क कर रहे हैं रावज जी और मैं इधर साइट पर खड़ी हूँ अब हम उपर जाएंगे पहुँची गए हैं हम यहां और साड़े पांच करवन हो गए हैं अच्छे बजने वाले हैं थोड़ा लेटी हो गया है तो उपर जाके चाय पानी पीएंगे उसके बाद मम्मी चली जाएगी गाओं के लिए और भाई जा रहे हैं सांत मैं मम्मी के और उसके बाद फिर मैं आपको मिलूँगी प्राइब जाएब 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 ज तो बस पिछोड़ी दो आजाद क्या है आप दो ले आज सेट डब गया और इसको अगर नहीं आज़ा को को किया खाएगा क्या खाएगा को को कि यह आज़ा कुको हाँ चोटी बना रहे हैं चोटी आओ अंदर आओ आओ अंदर आओ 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 अंदर आओ क्या पर वह इसके उपर कि सारे लोग इससे प्यार करें याँ चोड़ दिया वहां वाई गया इस पुरह दलती जो इसके पास मत रेजिए इस तो भी बड़ा तोड़ा सा बड़ा होगा है थोड़ा होगा हमारे वाली तरही है उसके ओर रिशिगा के पास भी ऐसे से जोटी वाली कोको आओ जम पाल ले ले नहीं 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 मा देगा नहीं इस्टेर्स पे तो उसकी फटती है को को कटेगा तुनी नहीं मा नहीं करें तो आप ऐसे कर दे रखों को दर दो रहे तो छोड़ेगे पिर नहीं करें तो अजिए यह की वे जलता हो है को को बिस्केट रहने है बिस्केट बढ़ दर तब कि तुम नहीं आएगे शूच को खाले आपिक करदे सान्यू हाँ रॉफश इसके अजह है है अजय है आफ प्वर प्शुने के शानीट है आप दोक्रणेशल कि आप आट दिए गया है मैं ही मेर क्या यां इसकेट बिस्केट खागा गारिया बिस्केट खारे भिस्केट कॉकॉ कॉकॉ अरे यह कर दो महाने बेशो कर से मोगा पूने दो तो खाले अमा तो खाल आप तुम्हे खाया नहीं भाई सब्जी नहीं थो दिया यह रख दियो कॉकॉ कॉकॉ मॉपकॉ कॉपकॉ कॉपकॉ मॉपकॉ क्याच कॉपकॉ वे सकते हैं रिखर चेंव कि अम बोलै यह वे आओ आओ अंदर आजए कुको आज कुको अंदर हो अब वहां बैठे़े पाइदान में आज कुको तो गाइस चलिए फिर आप लोग भी चलिए हमारे सांथ थोड़ा सौपिंग अगर करने और यहां पे बारा बज गए हैं करेट और रावजी चले गए थे डूटी और देखे मेरा भाई आपको भाई बोल रहा है यह मेरा भाई का लड़का हम भाई ही बोलते हैं मैं इनकी बुहाओं खेर तो अमन चलाएगा गाड़ी और मैं और मेरी बेहन बैट के जाएंगे तो हम थोड़ा समान अगरा खरीद रहे हैं आप लोग देखी लीजेगा हम कहां कहां जा रहे हैं करके और मम्मी सुबह चली गई थी साड़े छे बिजे निकल गए थे वो लोग गाओं के लिए तो उस टैम बनाए नहीं मैंने जैसे की बताया है हम में बहुत जादा रोने लग जाती है तो वो रो रही थी उस टैम कोई वीडियो डियो नहीं बनाई फिर हमने घर में थोड़ा बैठे रहे और कोको के साथ हमने खेला काफी और फिर उसके बाद हम निकल गए हैं मॉल के लिए तो मॉल जा रहे हैं रास्ते में कुछ मुझे समान और भी खरीदना है आप लोग देखी लेना भी तो हम यहां पहुंच गए हैं नरसरी में यहां पौंधे भी हैं काफी और यहां गमले पॉट्स यह रखे हैं चीनी मिट्टी के तो मुझे काफी सौक है पौधों का और गमलों का ये चीनी मिटी के जो पौट होते हैं ये बहुत ही बड़ी है रहते हैं जैसे साप कर दो एक दम बड़ी है चमक भी जाद है तो जैसे कि आपने देखा काफी वीडियो मेरे पा हैं भी और मुझे और पसंद है जैसे नए नए तरीके के लेने के तो यहाँ पर से हम देख रहे हैं तो गैस मैंने जादा तो नहीं कुछ खरीददारी कर रहे हैं यहाँ से वो आप बाद में देखोगे तो यहाँ हम देख रहे थे हमने का चलो यहां पे से हमने देखा तो यहां पे कुछ खास उतना पसंद यहां तो फिर दूसरी साइड गए यहां पे और यहां पे भी देखे बहुत सारे हैं और बहुत बड़िया बड़िया सुन्दर पता है डिजाइन इतने सुन्दर मन तो करता है मेरे कि सारे खरीद लो लेकिन जो है कि इतनी जगे नहीं है हमारे पास हम फलेटों में रहते हैं और इसलिए नहीं तो रखने को मन करता है मेरे बहुत ज़्यादा अगर जगे होना बहुत सुन्दर सुन्दर पौट हैं यहां बहुत ही सुन्दर बहुत अच्छा लग रहा था मुझे देखिए इसमें पॉधा लगा दो जैसे तो बहुत सुन्दर लुक आएगा ये देखिए आप घर के अंदर रख सकते हैं अगर आपके पास जगह बालकनी अगर मैं बना सकते हैं बहुत बढ़िया बढ़िया लेकिन हमारे पर इतनी है बालकनी में और घर के अंदर भी अदल वदल के पॉधे रखते हैं बहुत अच्छा लगता हमजे पॉधे लगाना घर में तो चले गाइस वहां से कुछ हमने खरीदा कुछ समान और अब हम आ गए हैं मॉल में तो थोड़ा बहुत हमने का आज पूरा चार महने के बाद बहां निकले हैं तो थोड़ा बहुत देख लेते हैं यहां भी जादा तो नहीं थोड़ा बहुत ही समान खरीदा था तो वह आपको मैं दिखाऊंगी बाद में पहले चलिए मॉल के अंदर चलते हैं और बहुत ही बढ़िया मॉल था साफ सुत्रा पूरा सैनिटाइज अग काम तो काफी बड़ा मॉल था और काफी समान भी था और लोग काफी कम है पता है बहुत जादा कम है अभी इतने बीड नहीं हो रही है बहुत कम है मार्केट में अभी हल चली इतनी नहीं है लोग ये बीमारी के वज़े से काफी डर भी रहे हैं बाहर जाना और जा भी रहे एक दम साफ सुत्रा तो वैसे हम आ गए हैं अंदर और काफी कुछ समान था यहां से हमने बैट शीट भी देखी थी और यहां पर काफी बैट शीट रखे थे अच्छे-च्छे कलर के थे और जो है रेट भी अच्छे थे लेकिन वही है मतलब महंगे भी थे सस्ते भी थे क्वाल्टी अलग अलग थी हर चीज की तो वहां से हमने बैट शीट देखी फिर हम इधर आ गए हैं धर क्रोकरी अगरे रखे हैं तो लेने को तो मन बहुत कुछ करता है वही है बस जेब में जो है पैसे नहीं होते हैं इतने तो अपनी जो है बजट के हिसाब से ही समान खरीदना पड़ता है लेकिन काफी कुछ यहां बहुत बढ़िया बढ़िया था मेरा मन तो था काफी कुछ लेने का लेकिन वही है तो पैसे थे नहीं तो थोड़ा बहुत लेकिन हमने खरीदा फिर भी अपने जेब के हिसाब से और यहां देखके अंदर आगे हूँ, ही कीचन का काफ़ी, इतना सुनार सुनार समान था घर के लिए, बहुत ही शुन सुनार सीज़ है त्टेय जैसे तो इनकोấy आप डैनिंग टेविल पे या कीचन में जैसे आवन के उ पर रखदो पता है बहुत ही सुनार लगते हैं, इनम तो मुझे काफी सौक है ये सब चीजें खरीदने का लेकिन वही है अपने जेब के हिसाब से देखना पड़ता है मन तो करता है सब चीज़ खरीद ले पर यह कि देखने में क्या जार है हमने का चलो देख लेते हैं अच्छे से और थोड़ा बहुत हमने चीज खरीदी है यहाँ से भी जादा नहीं दो-तीन चीज़े मैंने खरीदी है वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगे तो गैस मुझे ऐसा लग रहा है कि यह वीडियो जो है ना ब्लॉग मेरा काफी बड़ा हो रहा है तो जो मैंने समान खरीदा है यहाँ से और वहाँ से जो मैंने पॉर्ट अगर खरीदे हैं तो वो मैं आपको दिखाऊंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में तो आप लोग मेरा दूसरा ब्लॉग इस ब्लॉग को लाइक शेर जरूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब कीजिए और अगला जो मेरा ब्लॉग आएगा उसमें मैं जरूर दिखाऊंगी कि मैंने यहां से क्या क्या खरीदा तो चलिए मिलती हूं नेक्स्ट ब्लॉग में अब मैं जा रही हूं घर साम हो गई है पुरा दिन मुझे यहां लग गया है सुबह से साम तो चलिए मिलती हूं नेक्स्ट ब्लॉग में टेक क्यार एंड बाबाई